अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video. ACC Asia Cup 2023 जो कि Pakistan ने होस्ट करना है, उस सिलसिले में Pakistan क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन najam sethi Dubai पहुंच चुके हैं कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स के लिए। इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही हैं एंड प्रीवियसली जो हमने आपको अपडेट किया था, जय शाह ACC के चीफ सेक्रेटरी, उन्होंने कैलेंडर ईयर 2023 एंड 2024 एशिया कप के लिए फॉर्मेट एंड शेड्यूल अनाउंस कर दिया था, जिसमें 2023 इस साल का एशिया कप जो कि Pakistan ने होस्ट करना है, 2024 का तो वुमेन्स एशिया कप है। कैलेंडर ईयर 2023 इस साल के एशिया कप के लिए जो फॉर्मेट शेड्यूल जारी किया जय शाह ने, उसके मुताबिक इस साल सितंबर में एशिया कप शुरू होना है, मोस्ट प्रोबेबली सेकंड सितंबर टू सेवनटीन सितंबर तक, जो कि अब तक एक्सपेक्टेड है। लेकिन जय शाह BCCI की तरफ से अब तक उनका यही मौक़िफ़ है कि Pakistan एशिया कप होस्ट करेगा, लेकिन Pakistan में नहीं, न्यूट्रल वेन्यू पे होस्ट करेगा। जबकि Pakistan क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन najam sethi, उन्होंने रिसेंटली एक इंटरव्यू भी दिया था इंडियन चैनल को, और उनके मुताबिक वो कह रहे हैं कि हम Pakistan अपने stadiums में ही एशिया कप को होस्ट करेंगे एंड उसके लिए अपने stadiums में रेनोवेशन के हवाले से भी प्रेस टॉक में najam sethi ने जिक्र किया था पिंडी, मुल्तान, कराची, लाहौर के लिए। लेकिन जब PCB के चेयरमैन ने गिला किया कि यूनिलेटरली डिसाइड कर लिया, उसके जवाब में एशियन क्रिकेट काउंसिल की जो डेवलपमेंट कमेटी है उन्होंने प्रॉपरली ट्वीट भी किया और बताया कि हमने सबको ईमेल किया था लेकिन PCB ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। सो इतना तक तो आप अपडेट हो गए थे। उसके बाद अब क्या न्यूज़ निकल के आ रही है, दुबई के हालात भी आपके साथ शेयर करेंगे कि najam sethi वो वहाँ पे क्या कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप अपडेटेड रहेंगे। अब तक मैंने आपको अपडेट रखा एंड अब तक के हालात न्यूज़ इन्फॉर्मेशन के मुताबिक जो आउटपुट निकल के आ रहा है, जो दिख रहा है, वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा कि किस तरह से फिर Pakistan एशिया कप होस्ट करेगा, आया Pakistan में होस्ट करेगा या कुछ मैचेस Pakistan दुबई इस तरह होस्ट करेगा या दुबई में होस्ट कर लेगा। तो रास्ते निकल के आ रहे हैं, इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको आने वाली अपडेट्स भी मिलती रहें और आप स्टे ट्यून रहिए चैनल के साथ। बहुत से लोग सब्सक्राइब नहीं करते, इस तरह से वीडियो देख रहे होते हैं, मैंने एनालिटिक्स में देखा। सो काइंडली सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाया करें। इतनी अपडेट्स वीडियोज़ आपके साथ शेयर करते हैं तो वीडियो को भी लाइक कर दिया करें। सो यहाँ से शुरू कर लेते हैं। लास्ट टाइम जहाँ पे हमने लेफ्ट किया था, PCB के चेयरमैन najam sethi Dubai पहुँच चुके हैं एंड आपको पता होगा दुबई में International लीग टी ट्वेंटी भी खेला जा रहा है, वहाँ पे इंडियन प्लेयर्स भी परफॉर्म कर रहे हैं डिफरेंट कंट्रीज से भी, लेकिन पाकिस्तानी प्लेयर्स परफॉर्म नहीं कर रहे। उसका रीज़न ये सुनने में आ रहा है, I am not sure about that, मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन मैंने ट्विटर पे रीड किया कि जो एक्स चेयरमैन थे रमीज़ राजा, उन्होंने काफ़ी बड़ी अमाउंट मांगी थी अपने प्लेयर्स को पार्टिसिपेट करवाने के लिए I L T T twenty में, जो कि PCB की डिफरेंट एक्टिविटीज़ में यूज़ होना थी, लेकिन वो बात नहीं बन पाई। खैर इसमें मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लेकिन लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, Pakistan का एक प्लेयर भी International लीग टी ट्वेंटी में परफॉर्म नहीं कर रहा। उसके बारे में भी फिर जो नए चेयरमैन आए najam sethi, उन्होंने बताया कि अगले सीजन से पाकिस्तानी प्लेयर्स भी पार्टिसिपेट करेंगे। लीग के ऑनर्स को उन्होंने ये यकीन दहानी कराई। लेकिन जो इंपॉर्टेंट जिस वजह से najam sethi Dubai गए हैं वो Pakistan के stadiums में एशिया कप को होस्ट करना है। Pakistan तो होस्ट है ही, लेकिन Pakistan में एशिया कप को होस्ट करना मिशन है, ना कि दुबई में होस्ट हो। सो जब last time Asian cricket council की डेवलपमेंट कमेटी उन्होंने ट्वीट की कि हमने PCB को भी ईमेल की, जितने भी मेंबर्स हैं एशियन क्रिकेट काउंसिल के उन सबको ईमेल की कि हम इस तरह से फॉर्मेट शेड्यूल जारी कर रहे हैं। एक दो बोर्ड्स ने रिस्पॉन्ड भी किया, रिप्लाई भी किया जिनको जो मसले थे, लेकिन Pakistan क्रिकेट बोर्ड ने कोई जवाब नहीं दिया और मेरे ख्याल से उनसे ईमेल मिस हो गई जो उस टाइम ट्रांजिशन चल रही थी PCB के एक्स चेयरमैन रमीज़ राजा जा रहे थे, नजम सेठी आ रहे थे एंड वो हालात चल रहे थे, पूरा स्ट्रक्चर चेंज हो रहा था जो कि हमने अपडेट किया। एंड ये एशियन क्रिकेट काउंसिल ने ऑफिशियली ट्वीट की, उन्होंने कहा कि जो PCB के सीईओ हैं फैसल हसनैन, वो अभी भी सीईओ हैं, उनको हमने मेल की, जिसके जवाब में नजम सेठी ने कहा कि हमें कोई ईमेल नहीं मिली। तो अब गॉड नोज़ कि कौन झूठ बोल रहा है कौन सच बोल रहा है। इसको लेकर PCB के चेयरमैन फिर दुबई पहुंचे, वहां पे अब वो इंपॉर्टेंट मीटिंग्स कॉल करेंगे। एशियन क्रिकेट काउंसिल को भी रिक्वेस्ट किया है, जय शाह को भी किया है कि वो आके बैठे हैं, तमाम मेंबर्स को बुलाएं और इस पर इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो। चलें, अब डिसाइड हो गया है, फॉर्मेट आ गया, शेड्यूल भी डिसाइड हो चुका है, उसमें तो चेंजेस वगैरह पॉसिबल नहीं है। PCB के चेयरमैन बस ये गिला कर रहे थे कि इनको क्या पता कि हमारी कोई बाईलेटरल सीरीज़ हो सितंबर में कोई किसी टीम के साथ, उन्होंने ये नहीं देखा तो यूनिलेटरली डिसाइड किया। खैर वो पहले भी न्यूज़ निकल के आ रही थी कि सितंबर में ही होस्ट होना है और सितंबर में कोई बायलैटरल सीरीज़ नहीं है। सो जय शाह तो कह रहे हैं कि आप न्यूट्रल वेन्यू पे ही होस्ट करें, दुबई International क्रिकेट स्टेडियम में, अबू धाबी में भी, वहाँ पे भी होस्ट हो सकता है, शारजा क्रिकेट ग्राउंड भी है, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट अपनी टीम को अलाउ नहीं कर रही Pakistan के लिए। और आप देखें अभी जो रिसेंटली अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान मामला चला है, वहाँ पे इंडिया को अफगानिस्तान के सपोर्ट में पॉलिटिक्स नज़र आ रही है कि भाई क्रिकेट में पॉलिटिक्स को ना लाएँ, लेकिन यहाँ पे पॉलिटिक्स नज़र नहीं आ रही और इंडिया अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रही है ऑस्ट्रेलिया के साथ सीरीज़ को लेकर, लेकिन Pakistan में सपोर्ट नहीं कर रही, यहाँ पे उनको पॉलिटिक्स नहीं दिख रही। ये तो डुअल फेस हुआ, आप एग्री करेंगे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सो अब मीटिंग्स अगर हुई तो उसके बाद मजीद अपडेट्स निकल के आएंगी कि क्या डिसाइड हुआ। खैर शेड्यूल पे तो कोई बात नहीं होगी, बस इसी होस्ट करने पे ही बात चलेगी, ये दुबई में होस्ट होने पे एंड Pakistan में होस्ट होने पे। एंड जो दिख रहा है, नज़र आ रहा है अब तक की अपडेट्स के मुताबिक, इंडिया के जो मैचेस हैं वो मोस्ट प्रॉबेबली दुबई में होस्ट कर लिए जाएँ एंड Pakistan के जो मैचेस हैं या बाकी मेंबर्स जो हैं बांग्लादेश, अफगानिस्तान, श्रीलंका, छठी जो भी क्वालिफायर राउंड खेल के क्वालिफायर टीम आएगी यूएई या हांगकांग, तो उन उनके मैचेस Pakistan में होस्ट हो जाएंगे। ऐसा भी नहीं हो सकता कि सिर्फ इंडिया के मैचेस दुबई में होस्ट हों, क्योंकि Pakistan से दुबई ट्रैवल करना एंड फिर दुबई से वापस Pakistan आना हर एक मैच के लिए, और ओडीआई फॉर्मेट है फिफ्टी ओवर्स का, नौ दस घंटों का, बल्कि बैटिंग बॉलिंग पे डिपेंड करता है, बड़े बड़े टारगेट हो जाएं तो पूरा पूरा दिन निकल जाता है, मोस्टली आठ नौ घंटे का मैच होता है। तो इस दौरान आप अगले मैच के लिए कल को फिर ट्रैवल करें दुबई के लिए, तो इस तरह तो मुश्किल हो जाएगा। एंड इस बार टी ट्वेंटी नहीं है, फिफ्टी ओवर्स हैं। सो ये एक रास्ता दिख रहा है लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, दूसरा ये रास्ता पॉसिबल हो सकता है कि दो हाफ में डिवाइड कर दिया जाए, फिर यह है कि सेवनटीन, फोर्टीन या फिफ्टीन डेज़ में आप पूरा एशिया कप फिनिश नहीं करते, पूरा मंथ निकालना पड़ेगा, लेकिन पूरा मंथ भी पॉसिबल नहीं है। उसके बाद जो अक्टूबर में इंडिया होस्ट कर रहा है आईसीसी फिफ्टी ओवर्स का वर्ल्ड कप, उसको भी देखना है। सो आप इस तरह से बैक टू बैक बड़े इवेंट्स तो होस्ट नहीं कर पाएंगे, बीच में ऑब्वियसली स्पेस इसी इसीलिए रखा है कि सेवनटीन सितंबर तक फिनिश हो। लेकिन अगर Pakistan होस्ट करना चाहता है और न्यूट्रल वेन्यू पे भी इंडिया के लिए होस्ट करे तो दो फेज़ में डिवाइड कर सकता है कि पहला फेज़ Pakistan में होस्ट हो जिसमें इंडिया के मैचेस नहीं होंगे मोस्ट प्रॉबेबली, और दूसरा फेज़ जिसमें बाकी टीमों के मैचेस भी होंगे, उसमें हांगकॉन्ग, श्रीलंका, बांग्लादेश के मैचेस भी शामिल होंगे, वो दुबई में होस्ट कर ले तो उसमें इंडिया के मैचेस भी आ जाएंगे एंड इस तरह से Pakistan भी होस्ट कर लेगा अपने stadiums पे एंड दुबई में इंडिया के लिए भी मैचेस होस्ट हो जाएंगे। सो ये एक पॉसिबल विंडो मुझे नज़र आ रही है। एशिया कप को अगर Pakistan ने होस्ट करना है अपने वेन्यूज़ पे तो उसके स्टार्ट के कुछ मैचेस Pakistan में करा दे एंड बाकी हाफ दूसरा हाफ जो है वो दुबई में होस्ट कर लें। चलिए अगर दो हाफ में डिवाइड भी नहीं होता, लंबा फिर ज़्यादा बड़ी विंडो चाहिए होगी, तो फिर PCB के चेयरमैन najam sethi ये कर सकते हैं कि कुछ स्टार्ट के मैचेस जो चार पाँच मैचेस हों वो Pakistan में होस्ट कर लें जिसमें इंडिया के मैचेस शामिल ना हों एंड बाकी के ज़्यादा मैचेस फिर दुबई में होस्ट कर लें, तो इसमें इंडिया के मैचेस भी होस्ट हो जाएंगे, एशिया कप भी होस्ट हो जाएगा एंड Pakistan में मैचेस भी होस्ट हो जाएंगे। क्योंकि अगर आप कराची और पिंडी के स्टेडियम को सिलेक्ट करते हैं, पिंडी कराची लाहौर के, तो इसमें भी अगर आप ट्रैवल करवाते हैं टीमों को तो इसमें भी दो से तीन घंटे लग जाते हैं एंड कराची से अगर आप दुबई ट्रैवल करते हैं तो उसमें भी यही आलमोस्ट दो से तीन घंटे लगते हैं। एंड आपको पता है एशिया कप के मैचेस बैक टू बैक होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन का वक्फा आ जाता है। पिछला जो एडिशन हुआ उसमें तो कुछ टीमों के मैचेस जो हैं वो बैक टू बैक आए, लेकिन ये भी माइंड में रखें अगर इस तरह से बैक टू बैक मैचेस हुए, जो कि पिछला एडिशन आपने देखा नसीम शाह, शायद शाहीन शाह अफरीदी और ऐसे बहुत से प्लेयर्स उनको क्रैम्प हो गए, इंजरीज आ रही थी। इवन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, ओडीआई में तो फिर आप सोच लें इस तरह तो पॉसिबल नहीं है। एंड वो भी अगर आप Pakistan दुबई Pakistan दुबई करके होस्ट करते हैं तो इस तरह से तो नहीं हो सकता। सो यही एक पॉसिबल सिचुएशन दिख रही है अभी के मुताबिक। उसमें BCCI भी राज़ी हो जाएगा कि भाई हमारे मैचेस तो न्यूट्रल वेन्यू पे होस्ट हो गए, हम Pakistan नहीं गए। एंड फिर आने वाले जो वर्ल्ड कप है जो इंडिया में हो रहा है उसके लिए भी Pakistan ट्रैवल कर जाएगा, क्योंकि वो आईसीसी का इवेंट है, उससे वो नहीं हट सकता। एंड फिर उसके बाद जो 2025 में चैंपियंस ट्रॉफी आ रही है उसके लिए फिर इंडिया Pakistan आएगा, क्योंकि वो भी आईसीसी का इवेंट है। सो ये पॉसिबल सिचुएशन मुझे दिख रही है। आप भी अपनी राय शेयर कीजिएगा सजेशन के मीटिंग्स के बाद क्या डिसाइड हो सकता है और क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं। आपको अगर कोई पॉसिबल विंडो या ऐसी सिचुएशन कोई दिख रही है तो वो भी मस्ट शेयर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में, हम रीड करेंगे। अगर इस तरह की सिचुएशन भी BCCI या इंडियन गवर्नमेंट को मंजूर ना हुई कि आप कुछ मैचेस Pakistan में करा रहे हैं एंड बाकी मैचेस दुबई में करा रहे हैं न्यूट्रल वेन्यूज़ पे, तो ये फिर डुअल नहीं बल्कि ट्रिपल फेस आ जाएगा कि भाई आपको न्यूट्रल वेन्यू पे आपके मैचेस चाहिए थे तो ठीक है PCB वो होस्ट कर रहा है दुबई में, तो फिर Pakistan में जो बाकी टीमों के मैचेस होस्ट हो रहे हैं उसमें किसी को काम नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसी और के साथ तो पॉलिटिक्स नहीं चल रही। तो लेट्स सी ये जो मीटिंग्स के लिए PCB के चेयरमैन गए हैं, क्या ये हो पाती हैं नहीं हो पाती, क्या अपडेट्स निकल के आती हैं। बाकी जो एक्स चेयरमैन थे रमीज़ राजा, उनका तो बड़ा क्लियर मौक़िफ़ था, वो बड़ी बोल्ड स्टेटमेंट दे देते थे जिसको लेकर काफ़ी गड़बड़ हो जाती थी। मेरे ख्याल से थोड़ा सा जज्बात से हटकर मामला हल करना चाहिए। इस मामले में मैं najam sethi के साथ एग्री भी हूँ कि वो दुबई चले गए मीटिंग्स के लिए, वहाँ पे डिस्कशन करेंगे, तो मीटिंग से डिस्कशन से ही मामला सॉल्व होगा। इस तरह मीडिया पे आके वो वहाँ से तू तू मैं मैं करते हैं, यहाँ Pakistan से तू तू मैं हम मैं मैं हो तो इसका सोल्यूशन निकल के नहीं आता। सो अब बाकी जो मेंबर्स हैं एशियन क्रिकेट काउंसिल के, बांग्लादेश, यूएई, अफगानिस्तान, उनमें से उनके जो ऑफिशियल्स हैं उनको इनवाइट करेंगे, उनके साथ मीटिंग्स होंगी। बाकी सब टीमों को अगर देखा जाए जो टेस्ट प्लेइंग नेशंस हैं, टॉप की टीमें हैं, New Zealand, Australia, south Africa, England, उन सबको होस्ट कर लिया Pakistan में। सिर्फ इंडिया और अफगानिस्तान को अब तक होस्ट नहीं किया जब से International क्रिकेट की वापसी हुई है। एंड अफगानिस्तान ने ऑफर की है एक ओडीआई सीरीज़ के लिए जब से ऑस्ट्रेलिया के साथ वो सीरीज़ कैंसिल हुई है। लेट्स सी उसके लिए PCB कैसा रिस्पॉन्ड करता है, उस पर भी पॉसिबल हुआ तो वीडियो बना दूंगा इंशाअल्लाह। बाकी क्रिकेट बोर्ड्स को इस पर कोई इशू नहीं होगा, बस इंडिया का इशू आ रहा है एशिया कप को लेकर। सो अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए स्टे ट्यून रहिए चैनल के साथ, सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर लीजिए। गाइस इन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।